जय माता दी। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको Ashtami और नवमी के उपाय बताने वाला हूँ। Ashtami और नवमी के दिन आपको माता को भोग लगा करके कौन सी चीज़ खानी है, कौन सी राशियां भी यदि भाग्यशाली हैं। नवरात्रि के नौ दिनों में माता के नौ स्वरूपों की आराधना की जाती है। नवरात्रि के नौ दिनों में प्रतिदिन गौ माता की पूजा की जाती है, जिसे कामधेनु माता का आशीर्वाद प्राप्त होता है। माता के नौ स्वरूपों की हम आराधना करते हैं और लास्ट के दिन Ashtami व नवमी को बैठाते हैं कंच के, क्योंकि माता के जो नवरात्र हैं उसके व्रत का फल तभी प्राप्त होता है जब हम कंच के बैठाते हैं। जब आप Ashtami और नवमी पूज रहे हो तो उस समय माता को प्रसाद चढ़ा करके उसका भोग जरूर पाना चाहिए। इस दिन बड़ा महत्व होता है प्रसाद। प्रसाद का तो प्रतिदिन महत्व होता है, लेकिन Ashtami और नवमी के दिन आपको एक चीज़ जरूर खानी है। सबसे पहले आप सुबह स्नान आदि करने के बाद में माता की पूजा करें और कंचकों को निमंत्रण दे करके आएँ। कंचकों को आप नौ कंचकों और एक लांगुरा को बुलाएं, उनके पैर धोएं, उनके चंदन का टीका लगाएं, उनको भोजन कराएं, नैवेद्य अर्पण करें, दक्षिणा दें, वस्त्र दें। उसके बाद में माता के सामने आपको थोड़ा सा शहद रखना है, खीर का प्रसाद रखना है, नारियल और केला, ये चार चीज़ें आपको माता के सामने रखनी है। माता के मंत्रों का जाप करें, हो सके तो इस दिन हवन भी करें और अपनी इच्छा बोल करके माता के सामने से आपको ये चीज़ें जरूर खा लेनी है। उठा करके नारियल के अंदर अगर बीज निकल आता है तो उसका प्रयोग गर्भवती महिला जरूर करें। आज के दिन किए गए उपाय का विशेष लाभ मिलता है और व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। इस बार Ashtami नवमी पर बहुत ही अच्छा महाशुभ सहयोग बनने जा रहा है। इस दिन आप ये उपाय करें, आपको बहुत बड़ा लाभ मिलेगा। इस दिन कई राशियां हैं जो बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं, जैसे मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, कुंभ राशि, मीन राशि। ये नौ राशियां हैं जो इस दिन बहुत ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है, तो भगवान की कृपा से आपकी मनोकामना पूरी होगी, धन बढ़ेगा, सुख और समृद्धि बढ़ेगी, पुत्र धन प्राप्ति के योग बनेंगे। तो आप माता को भोग लगा करके इन चीज़ों को जरूर खाएं, माता का आशीर्वाद आपको अवश्य प्राप्त होगा। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो Ashtami नवमी के दिन माता सभी को आशीर्वाद देती हैं और उनकी मनोकामना पूरी हो जाती है। जो प्रसाद आप बनाएं उसके साथ नारियल जरूर होना चाहिए, नारियल का प्रसाद जरूर खाना है। जय माता दी।